हाँ, देखी देखी,
अंतिम फिल्म देखी भाई, कैसी लगी आपको मूवी?
बहुत मस्त लगी, अच्छी लगी वीडियो वीडियो मूवी अच्छी लगी हम लोग को। और उसमें जो सस्पेंस था वो भी मालूम पड़ गया जो बच्चे का था। सो काफ़ी अच्छी मूवी है। मैं तो ये कहूँगा कि आप भी देखें, अपनी फैमिली के साथ देखिए, बड़ी अच्छी मूवी थी भाई।
ओके, आयुष शर्मा की एक्टिंग कैसी लगी?
आयुष शर्मा की एक्टिंग मस्त लगी उसमें, क्योंकि वो पहली बार एक विलन के रोल में निकल के आए सामने और उनकी एक्टिंग तो काफ़ी मस्त लगी हमें।
ओके, तो salman khan का अ, salman khan का सरदार लुक कैसा लगा? पहली बार सरदार लुक में आए।
पहली बार सलमान भाई का लुक, भाई जाने वो हिंदुस्तान के भाई है जैसा बोले उन्होंने पिक्चर में, काफ़ी अच्छा लगा उनका लुक भी। और पूरी डिपेंड की वो सीख के ऊपर वो जो बना है, पूरी मस्त मूवी लगी।
ओके, तो महिमा का डेब्यू था, तो उनका डेब्यू कैसा लगा?
उनका डेब्यू भी अच्छा लगा, लेकिन उनका काफ़ी टाइम का रोल नहीं दिखाया। मेन सीन था फाइटिंग का और वो
ओके, तो फाइव आउट ऑफ कितने स्टार्स दोगे?
Five out of five.
Ma'am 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 bye.
हाँ, हाय, बोलिए। हाँ, हम्म, धूप, बोलिए।
तो ओके, सो मूवी कैसी लगी आपको?
मूवी बहुत अच्छी। I am a Salman fan, so हाँ, सलमान के लिए
ओके, सो आयुष शर्मा का गैंगस्टर लुक कैसा लगा?
बहुत सुपर्ब। उनके लिए तो मैं ऑसम, मतलब ब- उनके लिए एक बेंचमार्क होगा। So I just love this acting. उनके प्रीवियस इतना मुझे अच्छा नहीं लगा था, बट ये आज देखिए जो उनका विलन का उन्होंने कैरेक्टर प्ले करा था ना, it was superb, outstanding.
okay, तो महिमा का डेब्यू था, तो उनका डेब्यू मूवी कैसा लगा?
She was very cute, मुझे अच्छी लगी उनकी एक्टिंग भी।
सो फाइव आउट ऑफ कितने stars?
Four out of five.
Thank you. Movie कैसी लगी आपको सर?
अरे सर मुझे बहुत पसंद आई सर, मुझे बहुत अच्छी लगी मूवी, बहुत बेहतरीन मूवी है, स्टोरी लाइन बहुत अच्छी है। एक्चुअली मैंने मराठी मुलशी पैटर्न देखा है और एज ए कंपेयर बहुत अच्छी बनाया। संजय मांजरेकर ने बहुत अच्छी क्या बोलते हैं डायरेक्शन दी है। स- सलमान सर का गेटअप बहुत है, भाईजान का गेटअप बहुत अच्छा है। आयुष सर ने जो एक्टिंग करी है उसने पूरा फुल पंच दिया, मतलब फुल हंड्रेड परसेंट दिया है। You can't say that कि उसने आयुष शर्मा की सेकंड मूवी है, the first movie also मैंने I seen that, the second, this is second movie as a villain, so you can't say that कि उसने विलन में एक्टिंग अच्छी, बहुत बेहतरीन एक्टिंग करी है।
ओके, तो आयुष शर्मा का गैंगस्टर लुक कैसा लगा?
अरे बड़े सर उसकी बॉडी देखे मुझको वह क्या यंग salman khan याद आ रहे।
ओके, सो सर सलमान सर का सरदार लुक था, तो कैसा लगा?
नहीं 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 बहुत बेहतरीन है सर। एक्चुअली ये लोग कंपेयर कर रहे थे, लेकिन मैं ये नहीं बोलूँगा सलमान सर भाईजान की जो एक्टिंग एक्टिंग बहुत अच्छी थी और एज ए गेटअप बहुत अच्छे थे और मूवी बहुत अच्छी है। You can't say that if कुछ आप कहें कि फिल्म में कुछ कमी है या मैं I don't think so, मुझे नहीं लगता। फिल्म की स्टोरी बहुत अच्छी है, पंच बहुत अच्छे है, बैकग्राउंड स्कोर बहुत अच्छा दिया है और एज ए salman khan की एज ए नहीं क्या कि पॉजिटिव रोल मुझे बहुत पसंद आया एज ए इंस्पेक्टर।
ओके, सो महिमा का डेब्यू मूवी था, तो कैसा लगा?
ठीक है sir, I am not actually looking Mahima Makwana को मैंने इतना ध्यान नहीं दिया है, लेकिन छोटा सा रोल है, बट uh, मुझे specially I am just coming for Ayush Sharma and Salman Khan.
Okay, so five out तो कितने स्टार्स दोगे?
सर मैं टेन दूंगा। If you need that I will get to the ten, because story line आप you can't say that if you going to watch the movie inside the theatre and you looking the story line, because you can't say that कि आप फाइव ऑफ थ्री फोर ऐसा। I am just looking the five to five दूंगा। बहुत अच्छी फिल्म है, आप कंपैरिजन नहीं कर सकते। फिल्म की स्टोरी लाइन बहुत पंच है। मैंने मुलशी पैटर्न देखा है ऑलरेडी, मी बघितलं मराठी मूवी मुलशी पैटर्न, तर मला माहिती आहे सर्व ना ती स्टोरी काय होती। पण काय क्या बोलते पंच तो मैंने देखना चाहता था अंतिम मूवी, इसके लिए मैं आया और स्पेशली आयुष शर्मा को देखने आया था, because ऐसा सेकंड मूवी है और सलमान भाईजान को तो हमेशा हम लोग देखते चले आए हैं सालों से। तो आप अगर उसकी बॉडी देखोगे आयुष शर्मा की, तो आपको क्या यंग नब्बे के नाइन्टी फाइव के ज़माने के salman khan नज़र आएंगे आप।
Thank you so much sir, thank you. So sir, Antim movie कैसी लगी आपको?
अंतिम मूवी एक्चुअली मैं वास्तव देख चुका हूँ, सत्या भी देख चुका हूँ, लेकिन लाइक मुझे लगा इसका मैं डबल प्लॉट देख रहा हूँ और मीन्स अपग्रेडिंग प्लॉट देख रहा हूँ। Overall movie is like Salman Khan का जो दिखाया है, सपोर्टिंग रोल दिखाया है। salman khan ने कुछ हट के अलग रोल किया है, is not like a hero, एक कैरेक्टर प्ले किया है, एक हट्टा कट्टा सिख प्योर पहलवान जैसे वॉरियर जो हमारे जो जवान जो खड़े रहते हैं। आयुष शर्मा को दिखाया, एक फैमिली का जो उनका दिखाया, किसान किसान के जो ज़मीन हटिया लेते हैं, जो बड़े बड़े बिजनेस टाइकून बिल्डर्स ज़मीन हटिया के सब हड़प लेते हैं, तो उसमें दिखाया कि वो बहक जाता है, गलत रास्ते पे चले जाता है। जैसे वास्तव में संजय दत्त का जो दिखाया, बिगू माते का जो दिखाया, ऐसे जो बहक जाते हैं वैसे भी वही घूम फिर के वही प्लॉट दिखाया बस, लेकिन अपर स्टैंड दिखा। इसमें
ओके, सो आयुष शर्मा का लुक और उनकी एक्टिंग की क्या बात?
आयुष शर्मा स्टैंड ऑफ ने उसने काफ़ी अच्छा किया है, बहुत अच्छी तरह से एक्टिंग किया है। जो उनके जो डैडी है उन्होंने भी काफ़ी अच्छे से रोल प्ले किया है। ओवरऑल जो मनोज मांजरेकर के पास एक पहले से ही मूवी ऑलरेडी ये डिलीवर था, उनको सिर्फ पैकेज एडअप कर रहा था हिंदी में। उसमें जो मराठी डांस है, जो मराठी जो हम लोग माउली जो डांस करते हैं, जो उसमें काफ़ी अच्छी तरह से प्ले किया है। गणपति का जो सॉन्ग है
ओके, सो सर, salman khan के सरदार लुक को क्या कहना है?
और salman khan का सरदार, ऐसा मैं मुझे लग रहा ही वो सरदार सर कोई और लोग में है, पक्का सरदार देख रहे हैं, जो बाइक चलाना, टशन वशन जो दिखाना, action scene.
Okay, so five out of कितने स्टार्स दोगे?
Five out of three and half. It's a really good movie, it's really good movie.
Thank you, thank you so much sir. Okay, so भाई अंतिम मूवी कैसी लगी आपको?
दो हज़ार इक्कीस का ब्लॉकबस्टर आ गया भाई, is back after दो इयर्स। पिछले बार उनकी मूवी थिएटर्स में देखी थी दबंग थ्री, फिर से अंतिम में मतलब कोप यूनिवर्स का रोल कर रहे हैं वो पंजाब राजवीर सिंह, मतलब कि फाड़ू मूवी बोल सकते हैं।
ओके, सो आयुष शर्मा का लुक और उनकी एक्टिंग कैसी लगी? उनकी सेकंड फिल्म थी ये।
मतलब कि हाँ, सेकंड मूवी थी उनकी। आयुष शर्मा मतलब कि सरप्राइजिंग रोल उनका, आप ना बोले तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि उनका रोल बोले तो इतना अच्छे से वो रोल को निभाएंगे। बोले तो गैंगस्टर का रोल कर रहे हैं वो, मतलब कि उन्होंने जो गैंगस्टर का रोल प्ले किया ना यार, मतलब कि दिल को उन्होंने छू लिया। क्या डायलॉग डिलीवरी, गुस्सा, मतलब कि मजा आ गया।
ओके, सो salman khan का सरदार लुक कैसा लगा आपको?
सुपर्ब है भाई का लुक, जो सरदार क्यूट हैंडसम दिख रहे थे, बहुत खूबसूरत भी दिख रहे थे। मतलब भाई को तो बोलूंगा यार ऐसे ही डिफरेंट रोल करो आप।
ओके, सो महिमा की पहली मूवी थी तो कैसा लगा उनका debut film?
okay okay काम था उनका, ज़्यादा काम नहीं दिया गया है उनको, लेकिन उनका काम जो था ओके ओके है, अच्छी काम की उन्होंने भी, ठीक ठाक की।
Okay, so five out of कितने स्टार्स दोगे?
फोर स्टार दूंगा मैं।
Thank you so much.
Okay, so Antim the final truth कैसी लगी आपको movie?
Antim the final truth, जैसे आपने देखा कि मूवी का जो नाम है वैसी मूवी है। मतलब जब आप निकलते हैं, जब मूवी का अंत होता है तो आपके चेहरे पे एक मुस्कान भी रहेगी और कहीं ना कहीं आपके चेहरे पे एक इमोशन भी रहेगा, क्योंकि मूवी लास्ट में थोड़ा सा इमोशन कर गई है। और ज़बरदस्त मूवी है, आप देख सकते हैं मूवी को। आप अगर दो तीन बार भी देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। मूवी एक एंटरटेनिंग पैकेज है।
Okay, सो आयुष शर्मा की सेकंड मूवी और फर्स्ट एज ए नेगेटिव किरदार, तो उनका नेगेटिव किरदार कैसा लगा और एक्टिंग कैसी लगी?
मुझे नेगेटिव किरदार ज़्यादा अच्छा लगा। उनकी फर्स्ट मूवी जो मैंने देखी तो उसमें भी एक्टिंग उनकी ठीक थी, बट एक ऑन एन एवरेज थी। लेकिन इसमें शायद उनके लीग से हट करके उनको रोल मिला और उन्होंने उस रोल को पूरी तरीके से जस्टिफाई किया।
ओके, सो salman khan का सरदार लुक और उनकी एक्टिंग कैसी लगी?
salman khan का किसी भी रोल में आ जाए salman khan अच्छे ही लगते हैं, चाहे वो सरदार लुक में हो, चाहे वो आ, आ, किसी और लुक में हो, दबंग में हो। लेकिन ये जो कॉप है ये थोड़ा सा अलग है। आ, इस कॉप में थोड़ी सी ये अलग है कि ये बातें ज़्यादा नहीं करता, एक्शन पे ज़्यादा बिलीव करता है।
ओके, सो महिमा की डेब्यू मूवी थी, तो उसमें क्या बोलोगे?
महिमा की अच्छी एक्टिंग है, on an average best, five out of five best movie है।
Okay, so five out of कितने स्टार्स दोगे? Okay, thank you so much.
Okay, thank you so much.
भाई ले ले।
Roll. So Antim the final truth कैसी लगी आपको?
भाई antim the final truth देखी, फिल्म अच्छी लगी और महेश मांजरेकर महेश मांजरेकर सर का जो डायरेक्शन है, उन्होंने जो जिस तरीके से मूवी को बनाया, जिस तरीके से किरदारों को लेकर चले, बहुत बेटर है।
ओके, सो आयुष शर्मा की सेकंड मूवी थी और एज अ गैंगस्टर लुक और एक्टिंग और गैंगस्टर लुक कैसा लगा आपको?
अगर आयुष की बात करें तो भाई सबसे पहले ये कहूँगा कि बॉलीवुड को एक नया स्टार मिल चुका है समझो, मतलब यंग जनरेशन में, क्योंकि पहले उसकी फिल्म आई थी लव यात्री, उसको देखते हुए इसमें तो बिल्कुल अपोजिट ही किरदार उसका हो गया है कि भाई वाला किरदार निभाया उसने, और भाई वाले किरदार में वो लगा ही नहीं कि I mean इस तरीके से कर पाता, बट उसकी एक एक चीज़ बड़ा, एक एक डायलॉग, एक एक स्टेप और जिस तरीके से उसके रिएक्शन रहे हैं पूरी फिल्म के अंदर, जि, जिस तरीके से सलमान का और उसका आमना सामना हुआ है, बहुत बेटर थे।
ओके, सो salman khan के सरदार लुक कैसा लगा?
भाईजान का तो वैसे ही दमदार है, उनका तो लुक जो सरदार वाला और दाढ़ी वाला जो लुक था वो तो
ओके, तो महिमा का डेब्यू मूवी था, तो वो कैसा लगा?
महिमा है, किरदार है, बट उसका ज़्यादा इतना नहीं है। महिमा का भी लगा छोटा सा रोल है, इतना बड़ा भी नहीं है, लेकिन मैं साढ़े तीन दूंगा फाइव में।
ओके, सो फाइव आउट ऑफ कितने स्टार्स दोगे? Thank you so much sir. Role बोलना क्या? Okay, so Antim the final truth कैसी लगी आपको?
It's a final truth. ये इस दिसंबर की और इस पूरे साल की अंतिम मूवी है जो बहुत अच्छी निकलेगी।
ओके, सो salman khan और आयुष की एक्टिंग कैसी लगी और आयुष का लुक कैसा लगा एज अ गैंगस्टर?
salman khan के बारे में बोलना शब्द नहीं है, ठीक है। उनकी तो पहले से बॉलीवुड के पूरे, मतलब बोलते हैं ना, पानी बोलते हैं ना जो हमारे शरीर के लिए ज़रूरी है, तो बॉलीवुड के लिए salman khan ज़रूरी है। बट आयुष का जो हंड्रेड परसेंट एफर्ट है, that's very big thing for the movie. Villain होते हुए भी हीरो की तरह नज़र आए, हर चीज़ में अपना एफर्ट और ये बोलते हैं ना इमोशनली कनेक्शन दिया, तो वो बहुत अच्छी थी।
तो क्या आप आयुष शर्मा को एज अ बॉलीवुड का सुपरस्टार, फ्यूचर सुपरस्टार देखते हो?
यस, देखता हूँ मैं।
Okay, so Antim the final truth आप देख के आए हो, कैसी लगी मूवी?
हम्म। मूवी अच्छी है, वेरी नाइस, फैंटास्टिक और नाइस मूवी। मूवी में कुछ कमी नहीं है। मूवी का ये है कि लुक पॉइंट ये है कि सब लोग के नज़र में यही था कि मराठी की रीमेक बनाई गई है। देखो, मराठी की रीमेक सब लोग जो है साउथ की रीमेक बोलते हैं, तो क्या साउथ की रीमेक बनने के बाद क्या मूवी चलती नहीं है? लेकिन उसे बनाने वाला चाहिए। तो मराठी की रीमेक हुई है, महेश मांजरेकर ने इसका डायरेक्शन किया, जो वास्तव मूवी बनाई थी, काबिल तारीफ थी। ये मूवी देख के मुझे लगा कि मैं जो है सेकंड पार्ट वास्तव देख रहा हूँ।
ओके, सो आयुष शर्मा ने की सेकंड मूवी थी और उनका पहला ऐसा एज अ नेगेटिव किरदार, तो उनका गैंगस्टर लुक और एक्टिंग कैसी लगी?
हाँ, देखो, वो गैंगस्टर लुक में तो थे, लेकिन दिख रहे थे हीरो। अब हीरो के रोल में जैसे दिख रहे थे कि ये जो है इस मूवी से उनको पहचान मिलेगी, और जिस तरीके से एक्टिंग चाहिए था उस तरीके से इन्होंने एक्टिंग काबिल तारीफ की है।
ओके, सो सर salman khan का सरदार का किरदार था, सरदार का गेटअप था, तो वो गेटअप आपको कैसा लगा और एक्टिंग कैसी लगी salman khan की?
हम्म, हाँ, देखो, सब मूवी से इस इस मूवी में उन्होंने दिल से काम किया है, और ये मूवी में उन्होंने बहुत अच्छी खासी सरदार की हटेगी सबकी फटेगी, डायलॉग भी अच्छी है, दो तीन डायलॉग है, और जितने भी फाइट है उनके वो भी अच्छे हैं, और बहुत शांति से उन्होंने काम किया है।
ओके, सो महिमा का डेब्यू मूवी था, तो उनका किरदार कैसा लगा और उनकी एक्टिंग कैसी लगी?
किसकी?
महिमा जो लीड एक्ट्रेस थी, उनका किरदार कैसा लगा और उनकी एक्टिंग?
हम्म हम्म वो चाय के दुकान पे।
हाँ हाँ।
हाँ, तो उनका भी जो है अपना वो चाय के दुकान से आगे तो निकली नहीं, वो वहीं पे चाय बेचते आई रही है, तो उनका भी अच्छा एक्टिंग है और अच्छा लगा उनको।
ओके, सो आने वाले समय में क्या आपको लगता है कि बॉलीवुड के सुपरस्टार बनेगा आयुष शर्मा?
पहली बात है कि जिस तरीके से salman khan उनको सपोर्ट दिए और जिस तरीके से salman khan जो है उनको उभार रहे, मिल के काम कर रहे हैं, इस तरीके से अगर दो चार पिक्चर आ गई salman khan के साथ तो सीवर बन सकते हैं।
Okay, so five out of कितने स्टार्स दोगे?
देखिए, मूवी को महेश मांजरेकर ने बहुत सही तरीके से उतारा और उसको पकड़ के रखा स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक, पब्लिक को निराश नहीं देंगे। मैं इस मूवी को चार स्टार दूंगा।
Thank you so much sir.
नमस्कार।